दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं cp plus कैमरे को अपने मोबाइल फ़ोन के साथ कैसे कनेक्ट करना है, इस पर वाईफाई कैसे देना है, मतलब सारा चीज़ आपको बताने वाला हूँ। और जो प्रोसेस बताने वाला हूँ ना, वो प्रोसेस से cp plus के कोई भी मॉडल में आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हो। लाइव इस कैमरे में जो भी चलेगा ना वो आप लाइव देख सकते हो। तो कैसे इसमें वाईफाई कनेक्ट करना है, कैसे इस पर इंटरनेट देना है, सारा चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। और देखो मेरे पास जो मॉडल है वो मॉडल है यहाँ ई ट्वेंटी फोर, ये, ये मॉडल है, दो मेगापिक्सल का कैमरा है। बाकी cp plus का कोई भी मॉडल रहेगा सेम प्रोसेस से आप अपने कनेक्ट कर सकते हो आसानी से। तो चलिए हम जानते हैं डिटेल्स में। तो देखो सबसे पहले इस बॉक्स में आपको दो चीज़ें मिलेगा जिसके कैमरे के अलावा। पहला तो ये कैमरा हो गया, ये कैमरा है, ठीक है। इसका प्राइस लगभग एक हज़ार के आसपास है, आपको मिल जाएगा फ्लिपकार्ट अमेजोन पे। अब इसके साथ एक मिलता है पावर एडेप्टर, जो कि देख सकते हो उसको आपको बोर्ड में लगा के प्लग करना है। और दूसरा चीज़ मिलता है एक केबल, ये केबल मिल जाएगा आपको टाइप सी का, ठीक है। तो टाइप सी क्या करना है, आपको कैमरे में लगा के इसमें पावर देना है। यहाँ पे देखो पीछे की तरफ इसका जगह मिल जाता है। तो चलिए जानते हैं कि कैसे अपने मोबाइल फ़ोन के साथ इसको कनेक्ट करना है और लाइव देखना है, जो यहाँ पे चलेगा ना उसको लाइव देखना है। तो देखो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे देखो आपको बॉक्स के पीछे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। देखो यहाँ पे एक ऐप स्टोर का ये है और ये प्ले स्टोर का। अगर आपके पास स्कैनर है तो आप इस क्यूआर कोड में स्कैन करोगे ना तो यहाँ पे इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो कैमरे का, ठीक है। देखो ये जो होता है cp plus का, cp plus का ईजी कैम नाम से ये एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। ई जेड वाई के एम इसको सर्च कर दोगे तो प्ले स्टोर पे आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो उस एप्लीकेशन को आपको कर लेना है इंस्टॉल। देखो यहाँ मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा हूँ, ठीक है। ये एप्लीकेशन है, कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, ये लिख के आपको सर्च कर देना है। अब अगर आप चाहो तो यहाँ पे डायरेक्ट स्कैन करके भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास एप्पल का फ़ोन है तो आप इसमें स्कैन कर लेना, डाउनलोड डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, या तो इस पर स्कैन कर लेना अगर आपका एंड्रॉइड का फ़ोन है तो, ठीक है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों देखो कुछ इस प्रकार से आपका इंटरफेस आ जाएगा एप्लीकेशन का। सबसे पहले क्या करना है आपको यहाँ पे करना है, देखो यहाँ पे साइन अप। अगर आप पहले इस पे अकाउंट बनाए हो तो आप यहाँ पे साइन इन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके जा सकते हो, लेकिन अगर आप एक नए यूजर हो तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो अकाउंट बनाने का सिंपल प्रोसेस है, आपको कर देना है साइन अप वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा कंट्री, तो आप इसके ऊपर क्लिक करके अपना कंट्री को सिलेक्ट कर लेना। तो मेरा यहाँ पे इंडिया ऑटोमेटिक सेलेक्ट है क्योंकि देखो यहाँ पे मेरा आ चुका है, तो आप भी अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है, आपका जो भी ईमेल आईडी रहेगा यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद क्या करना है, ईमेल आईडी डालने के बाद कर देना है गेट वेरिफिकेशन कोड, इसके ऊपर क्लिक। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो फिर जो ईमेल आईडी डालोगे ना उस ईमेल आईडी पे एक ओटीपी जाएगा, तो ओटीपी को डाल के यहाँ पे वेरीफाई कर लोगे, फिर आपका सक्सेस हो जाएगा बहुत ही आसानी से और आपका आईडी बन जाएगा। तो मैंने आईडी यहाँ पे ऑलरेडी बना रखा हूँ, तो मैं सीधे करता हूँ यहाँ पे साइन इन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक। देखो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे अपना अकाउंट डालना है, ठीक है, जो भी आप बनाओगे। तो जैसे कि मैंने ऑलरेडी बना रखा हूँ तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी डाल दिया हूँ और यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया हूँ। डालने के बाद यहाँ से कर देता हूँ लॉगिन। मैं सिक्योरिटी रीजन के लिए यहाँ पे ईमेल आईडी को ब्लर कर दिया हूँ, तो यहाँ से मैं लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, फिर बहुत ही आसानी से आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। तो देख सकते हो कुछ इस प्रकार से ये लॉगिन हो चुका है। अब इस एप्लीकेशन के द्वारा cp plus का, देखो ये जो मॉडल है ना, cp plus का कोई भी cctv कैमरे को बहुत ही आसानी से कनेक्ट कर सकते हो। फिलहाल हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ये मॉडल का, देख सकते हो यहाँ पे आपको इधर दिखाता हूँ, ये देखो ई ट्वेंटी फोर, ये इस मॉडल को हम कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ। लेकिन आप ये प्रोसेस से किसी भी cp plus फ़ोन को, अ, कैमरे को कनेक्ट कर सकते हो बहुत ही आसानी से, ठीक है।
तो अब देखो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आपका जो फ़ोन रहेगा, देखो सबसे पहले इसमें आपको जो इंटरनेट का कनेक्शन देना है, जो वाईफाई से कनेक्ट करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में वही वाईफाई को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपने वाईफाई को कनेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। 2.4 ये जो मैंने वाईफाई को कनेक्ट किया हूँ, यही वाईफाई को अब मैं कैमरे में कनेक्ट करने वाला हूँ और लाइव में सारा चीज़ देखने वाला हूँ, रूम में लगाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले क्या करना है, इसमें वाईफाई कनेक्शन करने से पहले आपको अपने फ़ोन का वाईफाई कनेक्शन करना है। जैसे कि यहाँ पे देखो सबसे पहले फ़ोन का कर लेना है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपल तरीके से कर देना है यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे फिर cp plus का सारा मॉडल यहाँ पे शो हो जाएगा, आपका जो भी मॉडल हो यहाँ पे सारा चीज़ दिख जाएगा, सारा मॉडल। तो जैसे कि मेरा जो मॉडल है यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, मेरा मॉडल यहाँ पे देखो ई ट्वेंटी फोर ये है। तो यहाँ पे मुझे देखना है कि ई ट्वेंटी फोर ये कौन सा है, यहाँ पे देखो C P plus E twenty four ये, ये वाला मॉडल है, ठीक है। साइड में यहाँ मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद देख सकते हो ये मेरा सेम मॉडल है, ठीक है, आ चुका है। अब मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूँ। तो कनेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कर देना नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक, फिर यहाँ से कर देना इसके ऊपर क्लिक, ठीक है, टिक लगाना है, फिर कर देना नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद देखो सबसे पहले यहाँ पे बताया जाएगा कि जो भी यहाँ आपका वाईफाई का कनेक्शन रहेगा ना वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में होना चाहिए, 5 गीगाहर्ट्ज़ सपोर्ट नहीं करेगा। तो सेट कर लेना। सेट करने के बाद वाईफाई का पासवर्ड क्या है यहाँ पे आपको डाल देना है। तो चलो यहाँ पे मैं वाईफाई का पासवर्ड डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वाईफाई का पासवर्ड डाल दिया हूँ, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट। बट नेक्स्ट करने से पहले यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो भी कैमरा रहेगा ना सबसे पहले इसको रीसेट करना पड़ेगा। तो रीसेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखो मैं इसको यहाँ पे पावर दे देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो ये प्लग है, मैं इसको यहाँ पे पीछे की तरफ प्लग कर देता हूँ, इस प्रकार से मैंने लगा दिया हूँ, ठीक है। अब थोड़ा सा वेट करते हैं, ये सबसे पहले स्टार्ट होगा कैमरा, आपको कुछ सेकंड तक वेट करना है, 2-4 सेकंड। तो देखो ये ऑटोमेटिक रिबूटिंग होना स्टार्ट हो चुका है।
Camera is starting now. Please wait. Waiting for Wi-Fi connection.
तो कुछ इस प्रकार से जब कैमरा स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद क्या करना, आपको पीछे की तरफ यहाँ पे एक मिल जाएगा रीसेट का बटन। यहाँ पे देखो एक बटन दिख रहा है, ये यहाँ पे रीसेट लिखा हुआ है, तो आपको इसको दबा के रखना है, फिर बोलेगा रीसेट एक्सेप्ट, ठीक है, रीसेट करके मतलब बोल जाएगा, ठीक है। तो,
Waiting for Wi-Fi connection. Reset success.
तो यहाँ पे देख सकते हो रीसेट एक्सेप्ट हो चुका है।
Camera is rebooting now.
सबसे पहले आपको रीसेट कर लेना है। रीसेट करने के बाद क्या करना है, यहाँ पे देखो ये जो मिल जाएगा नेक्स्ट, इसके ऊपर कर देना है क्लिक। जब इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या करना है, चलो नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद ऑटोमेटिक आपके सामने यहाँ पे क्यूआर कोड आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक क्यूआर कोड को इस कैमरे में, ठीक है, यहाँ पे इस कैमरा जो है, ये कैमरा, इसमें आपको स्कैन करवाना है।
Camera is starting now.
तो स्कैन कैसे करवाना है अभी मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाने वाला हूँ।
Please wait. Waiting for Wi-Fi connection.
सबसे पहले स्टार्ट होने देते हैं पूरी तरीके से। यहाँ पे देखो हो चुका है स्टार्ट। अब देखो ये कैमरे में आपको स्कैन करवाना है, यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगा सारा चीज़। ये देखो please scan the Q R code from 15 to 20 centimetre away, मतलब 15 से 20 सेंटीमीटर की दूरी में स्कैन करवाना है इस प्रकार से। ये देखो
Waiting for Wi-Fi connection. Wi-Fi connecting, please wait.
तो यहाँ पे हमारा वाईफाई कनेक्ट हो रहा है, थोड़ा सा वेट करना है आपको, इसको कट नहीं करना है जब तक कनेक्ट ना हो जाए।
Wi-Fi connection success.
तो यहाँ पे वाईफाई कनेक्शन एक्सेप्ट हो चुका है, एक्सेप्ट बोल दिया है।
Device added successfully.
अब क्या करना है, आपको इसको कर देना है यहाँ से कट, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, चलो इसको मैं कट करता हूँ। कट करने के बाद यहाँ से मैं बैक आता हूँ। बैक आओगे तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक आपका ऐड हो जाएगा। तो आप इसके ऊपर क्लिक करके आप लाइव देख सकते हो। जैसे कि देखो ये कैमरे का लाइव दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब आप चाहो तो इसको यहाँ से मूवमेंट वगैरह भी कर सकते हो। जैसे कि देखो यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करता हूँ। सबसे पहले कैमरे को यहाँ पे मैं रख देता हूँ साइड में, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझा सकूँ।
अब देखो ये जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगा इधर मूवमेंट करने का ऑप्शन बहुत सारा, जैसे कि यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ से आप बड़ा कर सकते हो, यहाँ से आप मूवमेंट कर सकते हो अपने हिसाब से जिधर चाहो, ठीक है। देखो कैमरा भी वहाँ पे मूव होगा जैसे जैसे मैं करूँगा, देख सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से आपका बहुत ही आसानी से कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप कैमरे के अंदर बहुत सारा सेटिंग वगैरह कर सकते हो, जैसे कि जो जो फीचर्स वगैरह चाहते हो ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से। बाकी सेटअप का प्रोसेस इस प्रकार से है, यहाँ पे आप लाइव देख सकते हो। तो वीडियो आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताना, अगर आप पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।